नमस्ते बच्चों। स्टैंडर्ड इलेवेंथ सब्जेक्ट राजनीति विज्ञान, लेसन नंबर टू, लोकतंत्र के मूलभूत मूल्य। इसमें पार्ट टू, स्वतंत्रता का सामाजिक और राजनीतिक सिद्धांत के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। बच्चों, मनुष्य समूह जीवन से अभ्यस्त होता है। समूह अथवा समाज के बिना मनुष्य की स्वतंत्रता का कोई अर्थ नहीं है। इसके लिए मनुष्य को समाज के सदस्य के रूप में और दूसरे भी स्वतंत्रता प्राप्त कर सके, उसके लिए योग्य रीति से और मर्यादापूर्ण स्वतंत्रता की प्राप्ति करना होता है। जब हम स्वतंत्रता के राजनीतिक सिद्धांत का विचार करते हैं तो जानने में मिलता है कि राज्य के सदस्य के रूप में व्यक्ति को राज्य के विरुद्ध कई स्वतंत्रताएँ प्राप्त है, जिनकी रक्षा भी राज्य ही करता है। इसके कारण ही राज्य के कानून की मर्यादा में रहकर ही नागरिक को स्वतंत्रता प्राप्त करनी होती है। यानी कि राज्य की सरकार ने कोई कानून बनाया है तो कानून के सामने आप उस अपना विरोध प्रदर्शित कर सकते हैं। वो भी सत्ता किसने दी है? तो सरकार ने ही दी है, संविधान ने ही दी है। जैसे कि आपको बोलने का अधिकार है, वाणी व्यक्त करने का अधिकार, तो उसके तहत है। दूसरा, स्वतंत्रता एवं कानून के बीच संबंध। बच्चों, हमने पहले विचार किया, उसके अनुसार मनुष्य सामाजिक प्राणी है क्योंकि समाज में रहता है। सामाजिक जीवन में ही व्यक्ति के स्वतंत्रता की सार्थकता समाविष्ट है। सामाजिक जीवन व्यवस्था की मांग करता है। इस व्यवस्था के लिए राज्य संस्था का उद्भव एवं विकास हुआ है। राज्य ने शासन के लिए कानून का विकास किया है। राज्य के सदस्य के रूप में नागरिक को कानून की मर्यादा में स्वतंत्रता का उपयोग करना होता है। कानून के पालन से व्यक्ति स्वयं स्वतंत्रता भोग सकता है और दूसरों को स्वतंत्रता भोगने दे सकता है। राज्य की इस कानून की मर्यादा के सामने व्यक्तिवादियों ने विरोध किया कि राज्य को कम से कम नियंत्रण लगाने चाहिए, राज्य लोगों की सम्मति से कानून बनाए, ऐसा व्यक्तिवादी बताते हैं। वैसे व्यक्ति की स्वतंत्रता के रक्षा के लिए और उसके संवर्धन के लिए कानून और व्यवस्था जरूरी है और उसके लिए राज्य जरूरी है।
बच्चों, कोई भी समूह एक समय एक जगह इकट्ठा होता है तो अगर नियम नहीं होंगे तो सब झुंड में, टोले में रहेंगे। अगर एक साथ ही कानून होगा, जैसे कि ट्रैफिक व्यवस्था का अगर कोई कानून नहीं है तो सब लोग अपनी अपनी गाड़ी, बाइक, स्कूटर, साइकिल अस्त व्यस्त रूप से चलाएँगे। अगर कानून बनाया होगा, नियम बंद बद्ध से लाइसेंस है तभी आप बाइक या स्कूटर गाड़ी चला सकते हैं। तो कोई गैर यानी कि नाबालिग व्यक्ति भी गाड़ी नहीं चलाएगा, अगर चलाएगा तो भी शिस्त में चलाएगा, क्योंकि वो भी एक जवाबदारी है, किसी दुर्घटना न हो जाए। तो ये सब कानून से समाज नियमबद्ध शिस्तबद्ध चलता है। कानून के बिना समाज शिस्तबद्ध रूप से चलेगा नहीं। जैसे कि स्कूल में अगर विद्यार्थियों के प्रति नियम बनाए नहीं गए न जाए तो क्या होगा? अस्त व्यस्त होगा। कोई नाइन्थ वाला विद्यार्थी दसवीं में बैठेगा, दसवीं वाला बारहवीं में बैठेगा, कोई पढ़ने आएगा, कोई नहीं आएगा। लेकिन एक नियम से कि नाइन्थ वाले इधर इस क्लास में, टेंथ वाले, इलेवेंथ वाले, ट्वेल्थ, एक नियम से इतने बजे प्रार्थना होगी, पहला लेसन, दूसरा लेसन, तीसरा लेसन, रिसेस। अगर नियम से सब कुछ चलेगा तो सबके लिए बेहतर रहेगा, समाज भी सुव्यवस्थित होगा, विद्यार्थी भी आदर्श बनेगा, विवेक विवेक बनेगा और समझू समाज का निर्माण होगा। आगे समानता। स्वतंत्रता के साथ समानता का विचार भी लोकतंत्र के लिए महत्व का है। विश्व की महान क्रांतियाँ जैसे फ्रेंच क्रांति, अमेरिकन स्वतंत्रता के साथ समानता पर जोर दिया गया था। भारत के संविधान में मूलभूत अधिकारों और राज्य नीति निर्देशक सिद्धांतों में समानता के अधिकारों को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। समानता का अर्थ, बच्चों समानता किसे कहेंगे? तो समानता का अर्थ स्पष्ट करने के लिए भिन्न भिन्न अध्ययनकर्ताओं ने प्रयास किए हैं। प्रोफेसर लास्की के अनुसार समानता का अर्थ यह है कि कोई विशेष अधिकार वाला वर्ग न हो और सभी को विकास के योग्य अवसर प्राप्त हो। सरल शब्दों में कहें तो समानता एक ऐसी स्थिति है कि जिसमें समाज में निवास करने वाला प्रत्येक व्यक्ति उत्तम विकास कर सके। उसके लिए आवश्यक कई मूलभूत शर्तों, परिस्थितियों की गारंटी दी जाती है। समानता की इस व्याख्या से नीचे की कई बातें स्पष्ट होती है। एक, सभी मनुष्य में समानताएँ हैं, जिसके कारण वह अन्य प्राणियों से अलग दिखाई देता है। जैसे कि मनुष्य विचारशील प्राणी है, हर एक व्यक्ति विचार करता है और सबके विचार भी अलग अलग है। दूसरा, समानता का अर्थ यह भी है कि सभी को अपने विकास के समान अवसर प्राप्त हो। हर एक व्यक्ति का शौक, उसकी रुचि, उसका अभ्यास सब कुछ अलग अलग होता है, तो उसमें भी सबको समान विकास यानी कि तक प्राप्त हो। तीसरा, समान परिस्थितियों में सभी के साथ समान व्यवहार, यह नियम मानना चाहिए। इसका अर्थ यांत्रिक समानता नहीं है। ट्रेन में अथवा बस में स्त्रियों और अपंगों के लिए अलग बैठक व्यवस्था, यह समानता का भंग नहीं है। आपने देखा होगा कि बस ट्रेन में महिलाओं के लिए अलग अलग व्यवस्था है, विकलांगों के लिए अलग व्यवस्था है, तो वो समानता का भंग नहीं है। विकलांगों को कुदरत ने जो अंग नहीं दिया है या अधूरा दिया है, तो उसके प्रति हमें अपनी कृतज्ञता रखनी चाहिए, प्रेम भाव, समानता, समर्पण रखना चाहिए। तो वो भंग नहीं है, क्योंकि वो विशेष व्यक्ति है, तो उनको विशेष दर्जा देना चाहिए। अब सकारात्मक एवं नकारात्मक समानता, तो समानता की व्याख्या में से सकारात्मक एवं नकारात्मक ऐसे दो पहलू सामने आते हैं। सकारात्मक समानता यह है कि किसी भी प्रकार के समान अवसर प्राप्त हो। सकारात्मक समानता न्याय के विचार के साथ सुसंगत है, जैसे कि भारत के संविधान में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को सरकारी नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था है, वह सकारात्मक समानता है। जबकि नकारात्मक समानता का अर्थ यह है कि कई लोगों के हाथ में जमीन और संपत्ति के केंद्रीयकरण को रोकने के लिए सरकार निषेधात्मक कानून बनाती है। ऐसी निषेधात्मक व्यवस्था समानता को भंग होने से रोकती है। समानता के प्रकार, तो बच्चों ये एक मार्क्स का प्रश्न भी आता है, लॉन्ग बड़ा प्रश्न पाँच मार्क्स का भी आता है। तो शॉर्ट में एक मार्क्स में ऐसा आता है कि समानता के कुल कितने प्रकार है बताइए, तो छः प्रकार है। और अगर पाँच मार्क्स में आता है तो समानता के प्रकार बताइए, तो उसका छः प्रकार और उसका विवरण भी आपको लिखना होता है। तो कुल उसके छः प्रकार हैं और इसमें सबसे पहला प्राकृतिक समानता, दूसरा सामाजिक समानता, तीसरा राजनैतिक समानता, चौथा आर्थिक समानता, पांचवा कानूनी समानता और छठा राष्ट्र राष्ट्र के बीच समानता। तो इसमें सबसे पहले हम प्राकृतिक समानता यानी कि कुदरती समानता के बारे में चर्चा करेंगे। बच्चों, कुदरत ने सबको एक समान बनाया है, मनुष्य को।
दो कान, दो आँखें, एक मुँह, एक जीभ, दो हाथ, दो पैर, सभी तरह हम समान हैं, जिसके कारण जाति, रंग, लिंग, जन्म अथवा धर्म के आधार पर उनके बीच में भेद नहीं किया जा सकता। ऐसा प्राकृतिक समानता का अर्थ है। राजनीतिक विचारक जैसे कि हॉब्स, लॉक और रूसो ने प्राकृतिक समानता के विचार का समर्थन किया था। प्राकृतिक समानता का अर्थ यह नहीं है कि मनुष्य मनुष्य के बीच कोई अंतर नहीं है, परंतु यह प्राकृतिक अंतर सामाजिक भेदभाव का आधार नहीं बनना चाहिए, जैसे कि स्त्री और पुरुष समान है। कई राज्यों में, कई इलाकों में आज भी स्त्री पुरुष में भेद दिखाई देता है। सरकार ने उसको समान कर दिया है। आपने देखा होगा स्थानिक स्वराज की चुनाव में तैंतीस परसेंटेज, लोकसभा राज्यसभा में पचास परसेंटेज, सब में समान हिस्सा महिलाओं का, नौकरियों में समान है। लेकिन आज भी गाँव में कई पिछड़े विस्तारों में स्त्री पुरुष में भेद है। अभी भी घूंघटा रखने का ये रिवाज चल रहा है, लड़कियाँ नौकरी नहीं कर सकती, उसको तो घर काम ही करना चाहिए। तो ये भेदभाव जो बनाया है समाज ने, तो वो नहीं होना चाहिए। दूसरा, सामाजिक समानता। समाज के सदस्य के रूप में सभी मनुष्यों को कई मूलभूत अधिकार समान रूप से मिलते हैं। जैसे सामाजिक समानता का अर्थ होता है। सामाजिक समानता की स्थापना के लिए भारत के संविधान ने अस्पृश्यता वाला व्यवहार करना अपराध माना है। अमेरिका में गुलामी प्रथा को समाप्त करके अश्वेत काले लोगों को समानता का अधिकार दिया गया है। जैसे हमारे यहाँ चलता था बरसों पहले उच्च वर्ग और निम्न वर्ण का, वैसे अमेरिका में काला गोरा का भेद भी चल रहा था, तो उसने भी समानता का अधिकार दिया है। विश्व के अधिकांश देशों में महिलाओं ने लंबी लड़ाई के बाद समानता का अधिकार प्राप्त किया है। भारत के राजा राम मोहन राय से शुरू करके गांधी जी और डॉक्टर बी आर आम्बेडकर जैसे अनेक महानुभावों ने सामाजिक समानता के लिए प्रयत्न किए। सामाजिक समानता के लिए जागृति लाने वाला बड़ा साधन एक ही है और वो है शिक्षा। शिक्षा ही समानता ला सकता है। तीसरा, राजनीतिक समानता। राज्य के नागरिकों को सार्वजनिक बातों में अथवा सार्वजनिक कार्यों में तथा उसकी निर्णय प्रक्रिया में भाग लेने के लिए अवसर की समानता यह राजनीतिक समानता है। नागरिक वाणी और लेखन की स्वतंत्रता द्वारा सार्वजनिक बातों के बारे में अपने विचार व्यक्त कर सकता है, जैसे कि हमने पहले आपको बताया।
लेकिन वो स्वच्छंदता में नहीं होना चाहिए। वे सार्वत्रिक वयस्क मताधिकार द्वारा मतदान करके, उम्मीदवारी करके राज्य की नौकरी में समान योग्यताओं के आधार पर अवसर की समानता का अधिकार प्राप्त करते हैं। तभी वे राजनीतिक समानता को सजीव करते हैं। ऐसी समानता लोकतंत्र विशेष रूप से दे सकता है। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने स्वतंत्रता भारत के लोकतंत्र के लिए कहा है कि अब सभी राजा है और सभी प्रजा है। एक मार्क्स का एमसीक्यू आता है कि अब सभी राजा है और सभी प्रजा है, वो वाक्य किसने कहा था? तो वो राजेंद्र प्रसाद ने कहा था, जो हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति थे। चौथा, आर्थिक समानता। प्रत्येक व्यक्ति स्वयं की मूलभूत आवश्यकताओं को योग्य प्रमाण में प्राप्त कर सके, उस परिस्थितियों को आर्थिक समानता कह सकते हैं। आर्थिक समानता सिद्ध करने हेतु संपत्ति के केंद्रीकरण को रोकने हेतु राज्य कानून बनाता है और सामुदायिक संपत्ति का उपयोग सभी के लिए उत्कर्ष के लिए हो, इस बात पर जोर दिया जाता है। प्रोफेसर लास्की के शब्दों में कहें तो आर्थिक समानता अर्थात आय, आवक की समानता या व्यवहार की एकरूपता नहीं। आर्थिक समानता तो अंत में अमुक सीमा तक समतल करने की प्रक्रिया है। भारत में जो जुताई करे उनकी जमीन, जमीन अधिकरण मर्यादा का कानून और श्रमिकों को योग्य वेतन का कानून आर्थिक समानता लाने के लिए प्रयत्नशील है। फिर से, भारत में जो जुताई करे उनकी जमीन, जमीन अधिकरण मर्यादा का कानून और श्रमिकों को योग्य वेतन का कानून आर्थिक समानता लाने के लिए प्रयत्न है। पांचवा, कानूनी समानता। हमने बताया था कि अब सभी राजा और सभी प्रजा, बस वही उद्देश्य कानूनी समानता में है। कानूनी समानता की मांग सामंतशाही प्रथा के विरुद्ध 18वीं सदी में हुई। कानून समक्ष समानता और कानून द्वारा समान रक्षा की बात इसके अंतर्गत रखी गई। कानून की नज़र में अमीर अथवा गरीब सभी समान हैं। कानून की समानता का अर्थ यह नहीं है कि प्रत्येक व्यक्ति के लिए समान कानून हो, बल्कि कानून बुद्धियुक्त भेद कर सकता है। जैसे कि राज्य श्रमिकों, खेत मजदूरों, बालकों, महिलाओं और वृद्धों के हित को ध्यान में रखकर कानून बना सकता है।
कानून शासन यह कानून की समानता की नींव है। कानूनी समानता का न्यायालय से न्याय प्राप्त करने के समान अवसर के साथ और न्यायालय की तटस्थता के साथ भी संबंध है। पहले ऐसा था कि राजा को अगर किसी ने ऐसा कहा कि ये आपके बारे में ऐसा कर रहा था, कह रहा था या कर रहा था, तो छोटी सी बात के मौत का दंड दे देते थे। अगर किसी ने सब कुछ किया है लेकिन कहने वाले ऐसा कहते थे कि उसने कुछ नहीं किया, तो उसकी गलती है, नादान है, तो उसको कुछ दंड नहीं। यानी कि न्याय में राजा को जो पसंद आता था वो न्याय करते थे, समानता नहीं थी। राजा को अच्छा मूड हो तो बलि बरी कर देते थे, अगर मूड अच्छा नहीं है तो मौत दे देते थे। तो ऐसा न हो, अमीर गरीब का भी भेद रहता था, वो अमीर गरीब का भी भेद न हो कि बड़े से बड़े लीडर का भी उसने गुनाह किया है तो उसको भी वैसी सज़ा, अगर कोई युवक ने ऐसा काम किया है तो उसको भी वही समान सज़ा, कोई भेद नहीं होगा। तो वही कानूनी समानता है। छठा, राष्ट्र राष्ट्र के बीच समानता। अंतर्राष्ट्रीय कानून की दृष्टि से विश्व के सभी राज्य समान हैं। व्यवहार में अमेरिका विश्व की विशाल सत्ता रखता है, परंतु संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशंस, जिसको हम यूएन के रूप में जानते हैं, तो यूएन के सभी सदस्य पद के लिए संप्रभुता की समानता को स्वीकार किया गया है। यूएन की महासभा में प्रत्येक सदस्य राष्ट्र समान प्रतिनिधित्व रखते हैं। प्रत्येक सदस्य राज्य उसमें एक ही वोट दे सकता है। वही है राष्ट्र राष्ट्र के बीच समानता। संयुक्त राष्ट्र संघ बच्चों एक संघ बनाया है पूरे विश्व में से, इसमें 193 कंट्रीज शामिल है और सभी को एक एक वोट देने की सत्ता है। किसी का वोट दो तीन ज़्यादा नहीं है, सबको एक वोट। अगर कोई वैश्विक स्तर पे कोई निर्णय लेना है तो उसमें क्या करे क्या नहीं करे, उसमें जब बहुमति की बात आती है, वोटिंग की बात आती है, सबको एक ही मत देने का अधिकार दिया जाता है और उसके आधार पर आगे निर्णय लिया जाता है। बच्चों ये लेसन बहुत इम्पोर्टेंट है, आपको भविष्य में भी काम आएगा। ये मूलभूत मूल्य क्या है तो उसको पढ़ें, एग्ज़ाम की तैयारी भी करें, आपकी एग्ज़ाम भी आएगी। अभी कोरोना महामारी चल रही है तो उसके।
भी ध्यान को ध्यान में रखना है। साबुन से हाथ बार बार धोया करें, सोशल डिस्टेंसिंग रखें, मास्क पहने रहे। और हमारी तो विशेष जवाबदारी रहती है एज ए पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट के ज़रिए कि हम भी समाज को जागृत करने का काम करें। अपने अगल बगल बगल में जो भी हमारे पड़ोसी रहते हैं उनको समझाएं, साबुन से हाथ धोने के बारे में समझाएं, मास्क पहन के जाए काम करने के लिए और सामाजिक दूरी बनाए रखें, वो भी ज़रूरी है। तो इस चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, ताकि अगले वीडियो आपको आसानी से मिल सकते हैं। आभार।